Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत टू कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, लेडीज़ स्वेटर में भी अप्लाई कर सकते हैं, गर्ल्स टॉप, कैप आदि में भी बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे। फंदे डालने के बाद कोई सा भी बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब जो हमारी फर्स्ट रो आएगी वो हमारी फर्स्ट कलर से आएगी, जिस कलर से हमने बॉर्डर को बनाया है। तो देखिए पहला फंदा उतार लेना है और देखिए फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे और थर्ड रो को भी हमने फर्स्ट कलर से बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो भी सीधी आ जाएगी। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से फोर्थ रो में धागा पीछे कर लेना है। हर एक फंदे को हम ऐसे डबल रोल करके बुनेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे फंदे में धागा डालना है और देखिए इस तरीके से हमने इन फंदों को, ये धागे को ये देखिए सिलाई में लपेटना है दो बार और ये हमारा इस तरीके से ये फंदा डबल रोल करके आ जाएगा। ये देखिए लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। फोर्थ रो को हमने डबल रोल करते हुए बुना। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए यहाँ पे हम सेकंड कलर को ऐड कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमारा सेकंड कलर ऑरेंज है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए पहला फंदा इस तरीके से बुन के उतार लेंगे। यहाँ पे हमने सेकंड कलर को इस तरीके से ऐड कर लेना है। अब देखिए नेक्स्ट हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए जो ये फंदा है इसको आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में इस तरीके से सिलाई डालेंगे, ये देखिए, और एक फंदा बना लेंगे। इस तरीके से एक फंदा बनाएंगे मीडियम लूज। फिर देखिए एक बार सिलाई में धागा लपेटेंगे और एक बार इस फंदे को बुन लेंगे इस तरीके से, देखिए ऐसे, ये देखिए। फिर नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। इस फंदे को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, एक बार धागे को सिलाई में ऐसे लपेट लेंगे और फिर इस फंदे को सीधी साइड से सिलाई डालते हुए बुन लेंगे इस तरीके से। अब नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा। ये फंदा आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे और ये देखिए ये एक फंदा बना, धागा लपेटा दो और इसको बुन के तीन, इस तरीके से। अब नेक्स्ट सेम प्रोसेस को हम रिपीट करेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा। ये फंदा आगे करना है, ऐसे स्पेस में सिलाई डालनी है और ये देखिए ये एक फंदा बनाया, ये धागे को रोल करके दूसरा फंदा और इस फंदे को बुन के तीसरा। फिर देखिए सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फिफ्थ रो कंप्लीट कर लेंगे।
लास्ट का फंदा सीधा। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट, ये जो एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए हैं इनको एक साथ बुनेंगे। तो देखिए इस तरीके से सिलाई डालेंगे, ऐसे बैक साइड की तरफ से धागा पीछे है, तीन का एक कर लेंगे। नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा। ये देखिए ये फ्रंट साइड की तरफ से देखिए एक फंदे से जो तीन फंदे बने हैं इनको हमें बैक साइड की तरफ से एक साथ बुनना है। ऐसे बैक साइड की तरफ से देखिए, ये देखिए सिलाई डालेंगे और तीन का एक कर लेंगे। नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, तीन का एक कर लेना है। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और रॉन्ग साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए इन तीन फंदों को एक साथ बुनना है, तीन का एक कर लेना है। धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है और सेवन्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। तो देखिए रिपीट रो, पहला फंदा हम यहाँ पे बुन के उतारेंगे। अब नेक्स्ट देखिए सेवन्थ रो को हमने फर्स्ट कलर से सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। सेवन्थ रो को हमने फ़र्स्ट रो की तरफ़ बुनते हुए कंप्लीट किया। रॉन्ग साइड से जो हमारी एट्थ रो आएगी उसको हम सिक्स रो की तरफ़ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.